जैसे वजन घटाना बहुत मुश्किल होता है ना वैसे ही वजन बढ़ाना बहुत मुश्किल होता है यह हो सकते काफी लोगों को समझना है जो लोगों को ऐसी चीज़े बोला जाता है ना सुकडी हडी पतलून उनको यह बात समझ आ रही होगी कि यार हमें ना गेन होना पतल पतली सुगडी सुगडी हडिया है बाजूएं एक बिल्कुल जीरो अगर ऐसा करना मैं आपको अपनी डाइट बता रहा हूं तुम खुद देख लो यार ये क्या है भीगवे छोले और आलू को ना मैंने साथ रख रख रहा है शाम को एक चीज और पीता हूं जो तुम देख गया यार ऐसा हाल तुमारी उमर क्या है उमर क्या है तुमारी इतनी जादा कम उमर में तुम्हें ये दिक्कते हो रही है एक ऐसे चीज पिलाओंगा यार एक हफते के अंदर ना फूर्ती सी आ जाएगी तुम्हारे शरीर के अंदर खसकास होता ना पॉपी सीज एक ग्लस दूद में उसको डालो चुवा रहे होते हैं पांच लोग काट के उसको डालो और उस दूद को अबालो यार कोई प्रॉब्लम है वीडियो मैं बनाऊंगा पक्का मेरा वाद है यहां पर फर्स आप्सें पूछो कैसी चीज़ बताऊंगा भाई इतने फायदे मंज़र तुम लाखों रुपे भी खर्श दोगे ना उस जैसा खजाना नहीं मिल पाएगा और उसका नाम है हल्दी वाला दूद हल्दी वाला दूद मेड इन इंडिया कोई चाइना का प्रोड़क्ट नहीं है कोई बाहर का प्रोड़क्ट नहीं है अब सुनो उसका तुम्हें करेक्ट वे भी आना चाहिए बनाने का योग कि लोग गलत तरह से बनाते हैं पर उसके क्या फायदे होती है दिमाग तुम्हारा तेस कर देगा जो तुम्हें भूलने की दिकता है कैल्शियम के कमी है वह सही गटियां सूजन है वह सही सर्दी जुकाम हो रही है अब इसको बनाना कै कैसे चार चुकी हल्दीली फिर उबालो और फिर पीन है कोई और प्रॉब्लम है यहां पे सेकिंड आप्चन पूछे